नमस्कार दोस्तों सवागत है मेरे YouTube सेनल मेडिशन नॉलेज हिंदी में अगर आप मेरे सेनल पर नहीं हो तो प्लेज मेरे सेनल को सब्सक्राइब करें हाँ तो दोस्तों मैं आज आपके सामने एक मेडिशन लगा हो इना इपी सैंपू जो कि एक वेटेनरी प्रोड़क्त है ज इसमें टिक्स या डेंट्रब या एरफॉल्म होने पर रोकने के लिए इस सैंपू का उपयो कहता है एक बहुत ही अच्छा सैंपू इंटों कि नॉर्मली हर वेटेनरी स्वाप पर एवलेबल है यह अब जानते हैं इसको कंपनी के बारे में तो इरिना इपी सैंपू को एक हैं जैसे कि कुद्रे के पर टेक्स है एसको डेंट्रब या या लिए विर्फॉल्म हो रहा है उसको कहीं तरह की इंप्यक्शन है इस टब इस सैंपू का उप्योग किया जाता है यह सेंपू का उप्योग करने से आपको दो तिन दिन चैना ब्याटरी अदर त्रीतर मिल अगर यह शैंपू डॉग या पप्पी को नहलाते समय अगर कि इसको आख में सला जाए तो इसको आख में इंफेक्शन हो सकता है जैसे कि आख का जलन होना या आख का लाल हो जाना इसा नॉर्मल यह आपको साइड देखने को मिल सकता है अब जानते है उसके प्रैज के बारे है तो आप वेटनरी स्वाप पे जाके या वेटनरी डॉक्टर से कंफर्म करके सेंपू का उप्यों कर सकते हैं अब जानते हैं उसके इस शैंपू का उप्यों कुत्तो या डॉगी या पप्पी के सरीपे टीक्स डेंडर या हेरफॉल जैसी तकलिव में उसको नहलाने के ल देदरियों वहां से खत्य समय देखें कि यह शैंपू एक्सपाय तो नहीं है उसके बाद में यह शैंपू का उप्यों करें वहना और ज्यादा पप्पी या डॉगी को साइड हो सकता है तो दोस्तों अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें मेरे सेनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो के आप तक पहले पहुंच चकें